नमस्कार, Shilpi Classes Jodhpur के यूट्यूब चैनल में आप सबका स्वागत है। आज हम करेंगे 24 july के Current Affairs। तो फर्स्ट क्वेश्चन जो कि आज का है, हाल ही में डीआरडीओ ने भारतीय सेना में सटीक निगरानी के लिए कौन सा ड्रोन विकसित किया है? अब आप सबको पता है ड्रोन क्या होता है। तो ड्रोन जो कि ऊपर की साइड में कैमरा जो कि हवाई हवाई जो कैमरा होता है जो कि हवा में उड़ता है और जो कैप्चर करता है नीचे की चीज़ों को, तो किसने किया है ये? भारत, जो कि सटीक निगरानी के लिए कौन सा ड्रोन, उसका नाम क्या रखा है? भारत, जो कि इंडिया ने किया है। अब इम्पोर्टेंट चीज़ क्या हो जाती है कि डीआरडीओ, अब ये डीआरडीओ क्या है? डीआरडीओ का फुल फॉर्म है defence research and development organisation, और जो डीआरडीओ का हेडक्वार्टर है वो है न्यू दिल्ली में। और इसकी स्थापना कब हुई थी? 1958 में, 1958 में। तो ये एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है। इसका जो लोगो है जो कि संस्कृत में बोला जाता है बलस्य मूलम विज्ञानम, यानी कि strength origin is in science. चलिए आज का क्वेश्चन नंबर दो है, हाल ही में पेमेंट ऐप ने भारत का भारत का पहला नंबरलेस कार्ड किसने घोषणा की है? तो फैम पे ने जो पेमेंट ऐप के ज़रिए भारत का पहला जो कि नंबरलेस कार्ड लॉन्च किया है। यहाँ पे देखिए ये एरर है यहाँ पे, तो यहाँ पे भारत का पहला आएगा, तो इसमें टाइपिंग एरर हो रही है, उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। फिर क्वेश्चन नंबर थ्री है आज का, हाल ही में किस देश ने रिलायंस जियो को उन कंपनियों की लिस्ट में रखा है जो क्लीन टेलकोस की तरह अग्रसर हो रही है? तो जो अमेरिका जो देश है उसने रिलायंस जियो को उन कंपनियों की लिस्ट में रखा है जो कि क्लीन टेलकोस की तरह अग्रसर हो रही है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चार है आज का, हाल ही में भारत ने किस देश के साथ आपातकालीन चिकित्सा सेवाएं शुरू करने की समझौता की है? तो मालदीव्स जो कि एक टापू है, तो इन्होंने अभी-अभी भारत के साथ आपातकालीन चिकित्सा सेवाएं शुरू करने का समझौता किया है। ठीक है, इसी के साथ अगला क्वेश्चन जो क्वेश्चन नंबर पाँच है आज का, हाल ही में जुआन मॉर्से का निधन हुआ है, तो जुआन मार्से कौन थे? तो वो क्या थे? एक उपन्यासकार थे। ठीक है, चलिए आज के क्वेश्चन नंबर छः है, हाल ही में पारेषण लाइन और पारेषण टावरों के लिए निरीक्षक के लिए ड्रोन का इस्तेमाल करने वाला पहला राज्य कौन बना है? तो ये महाराष्ट्र राज्य बना है, जिसने पारेषण लाइन और पारेषण टावरों के निरीक्षण करने के लिए ड्रोन का इस्तेमाल किया है। फिर महाराष्ट्र की कैपिटल आप सबको पता ही है बॉम्बे है, जो कि फिल्म कैपिटल ऑफ इंडिया भी कहा जाता है। अब जो बॉम्बे हाई कोर्ट है तो उसके जो नए चीफ जस्टिस कौन बने थे? दीपंकर दत्ता।
इसी के साथ में Sanjay Gandhi national park, Gugamal national park और नवेगांव नेशनल पार्क भी कहाँ पे? महाराष्ट्र में ही है। शिवाजी इन साउथ ब्लॉक एक किताब है जो कि the unwritten history of proud people यानी कि मराठास के बारे में है, जो कि किसने लिखी है? गिरीश कुबेर ने। तो ये भी महाराष्ट्र के बारे में ही हुई। फिर आईआईटी जो बॉम्बे है वो भी कहाँ पे है? महाराष्ट्र के बॉम्बे में पवई के अंदर स्थित है। आज का क्वेश्चन नंबर सात है, हाल ही में स्पेस एक्स ने किस देश के साथ सैन्य उपग्रह अनासिस टू को सफलतापूर्ण लॉन्च किया है? तो जो कि दक्षिण कोरिया है, उसने स्पेस एक्स ने उपग्रह जो कि एनएसएस का सफलतापूर्ण लॉन्च किया गया है। फिर आज का क्वेश्चन नंबर आठ है, हाल ही में भारत के किस राज्य में दुर्लभ पीला कछुआ पाया गया है? तो ये कहाँ है? उड़ीसा के अंदर, जो कि बहुत ही दुर्लभ होता है पीला कछुआ। तो ये कहाँ पाया गया है अभी? उड़ीसा में। उड़ीसा के बारे में आप सबको जानते ही हैं कि उड़ीसा की कैपिटल क्या है? भुवनेश्वर। और उड़ीसा के सीएम कौन है अभी के? नवीन पटनायक, जिनको हीरो टू एनिमल अवार्ड मिला है पेटा की तरफ से, कि इन्होंने एनिमल जो ह्यूमैनिटी के बारे में बहुत ज़्यादा इन्होंने अच्छा किया है इस वजह से। फिर जैसा अभी अपन ने बॉम्बे हाई कोर्ट के न्यायाधीश का देखा था दीपंकर दत्ता, उसी तरह जो उड़ीसा गवर्नमेंट उड़ीसा न्यायाधीश के हाई कोर्ट कौन बने हैं? मोहम्मद रफ़ीक। फिर कुछ पहल है, कुछ योजनाएँ हैं, जैसे कि मो जीवन पहल और मो प्रतिभा पहल भी उड़ीसा में स्टार्ट करी गई है। Satkosia tiger reserve, Simlipal national park और गहिरमाथा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी कहाँ पे है? उड़ीसा में। चिल्का लेक जो कि खारे पानी की सबसे बड़ी झील है अपने यहाँ पे, वो कहाँ पे है? उड़ीसा में ही है। आज का क्वेश्चन नंबर नौ, हाल ही में सिंगापुर के शोधकर्ताओं ने किस देश में चौदह पैरों वाले विशाल समुद्री कॉकरोच की खोज की है? तो इंडोनेशिया, इंडोनेशिया ने इधर यहाँ पे खोज किया गया है। फिर क्वेश्चन नंबर दस है आज का, हाल ही में रमेश बाबू बोडू को किस बैंक का एमडी एंड सीईओ नियुक्त किया गया है? तो करूर वैश्य बैंक जो कि केरला के अंदर है, उसमें रमेश बाबू बोडू को एमडी और सीईओ का नियुक्त किया गया है। इसी के साथ अगला क्वेश्चन ग्यारहवां नंबर जो है, हाल ही में आरोग्य श्री स्वास्थ्य सेवा योजना किस राज्य सरकार ने लागू की है? तो जब भी आप आरोग्य श्री स्वास्थ्य सेवा के बारे में देखें तो आपको आंध्र प्रदेश याद आना चाहिए। इसी के साथ जो कि मोबाइल हैंड वॉश सुविधा स्टेशन जो कि हर जगह इन्होंने लगाए हैं, तो ये आंध्र प्रदेश सरकार ने लगाए हैं। फिर नवरनालु पेदलानकी कार्यक्रम भी कहाँ पे यूज़ किया है? आंध्र प्रदेश में। जगन्ना विद्या दिवेना योजना भी आंध्र प्रदेश का ही है। निगाह ऐप और कोविड फार्मा ऐप भी आंध्र प्रदेश ने ही लॉन्च की है।
इसी के साथ क्वेश्चन नंबर बारह है आज का, हाल ही में कोविड नाइन्टीन के कारण किस देश की महिला क्रिकेट टीम ने इंग्लैंड के प्रस्तावित दौरे पर जाने से मना कर दिया है? तो भारत ने भारत ने महिला क्रिकेट टीम ने इंग्लैंड के प्रस्तावित दौरे पर जाने से मना कर दिया, क्योंकि जो भारत की जो कंडीशन है वो थोड़ी सी ज़्यादा गंभीर हो चुकी है और जो भारत है तीसरा नंबर कंट्री आ रहा है कोरोना पॉजिटिव के मामलों में। और क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, हाल ही में किस देश ने लूर्डेस रोमन कैथोलिक तीर्थ स्थल यानी कि चर्च ने दुनिया की पहली ऑनलाइन तीर्थशाला आयोजित की है? तो अभी अभी फ्रांस में, फ्रांस ने ही लूर्डेस रोमन कैथोलिक तीर्थ स्थल ऑनलाइन तीर्थ यात्रा स्टार्ट की है। फिर क्वेश्चन नंबर फोर्टीन आता है आज का कि हाल ही में आई एसोकैम, अब ये क्या है एसोकैम, एसोकैम के बारे में हम जान लेते हैं पहले कि एसोकैम का full form the Associated Chambers of Commerce and Industry of India. फिर से देख लीजिए, the Associated Chambers of Commerce and Industry of India, जो कि कहाँ पे, इसके हेडक्वार्टर कहाँ पे, न्यू दिल्ली में। और यहाँ जो स्थापना हुई ये कब हुई थी, 1920 में, यानी कि आज़ादी से भी पहले का है ये। तो इनकी रिपोर्ट के अनुसार भारत से मसालों को, मसालों का निर्यात जून 2020 में कितने प्रतिशत बढ़ा है? तो 23% बढ़ा है, ठीक है। और जो आज का आखिरी सवाल है, हाल ही में किस देश ने तीसरी जी ट्वेंटी वित्त मंत्रियों की बैठक की अध्यक्षता की है? तो अभी अभी सऊदी अरब ने ही तीसरी जी ट्वेंटी वित्त मंत्रियों की बैठक की अध्यक्षता की है। तो आज के लिए इतना ही। Shilpi Classes Jodhpur के यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.